Friend, welcome to channel knowledge of pharmacy. Drotaverine hydrochloride and diclofenac potassium tablet का आज हम रिव्यू करते हैं। तो ब्रांड नेम की बात करते हैं तो सुपर स्पास, स्पोरिडिक वेरिन डी, कुछ ब्रांड नेम है जो भी सरलता से मिल जाएं आप ले सकते हैं। वैसे सुपर स्पास काफ़ी फेमस ब्रांड है। वहीं अब देखते हैं यह दवा कैसे वर्क करती है, इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है। तो ये रिलीफ करती है, यानी यह रिलीफ करती है पेन एंड इन्फ्लामेशन, दर्द और सूजन से। दर्द और सूजन को ये जो है आराम दिलाती है। और कैसे दिलाती है, ये इनहिबिट कर देती है creatine enzyme, creatine enzyme COX one and COX two, जो कि इन्वॉल्व होता है synthesis of prostaglandin chemical response के लिए, तो उसको ये इनहिबिट कर देती है, जिसके कारण पेन एंड इन्फ्लामेशन कम होने लगता है। तो इस तरीके से ये कार्य करती है। वहीं देखते हैं डॉक्टर कहाँ पे इसको प्रयोग में लेते हैं। तो पेन एंड इन्फ्लामेशन, अगर कहीं पे दर्द है या सूजन है तो ये प्रयोग में ली जाती है। ज़्यादातर एब्डो, abdominal pain यानी पेट के दर्द में ये बहुत ही प्रयोग में ली जाने वाली मेडिसिन है। तो पेट में क्रम्प हो, ऐंठन हो, bloating हो या फिर stone पेन हो यानी पथरी का दर्द हो तो बढ़िया राहत दिलाती है। renal pain हो यानी तब भी बढ़िया ये रिजल्ट देती है। renal pain में यानी उसमें भी बहुत बढ़िया रिजल्ट देती है। स्पायरिन या स्टेन जो, जो है या अदर सर्जरी या गाउट यानी जो है कहीं भी अगर दर्द है तो ये राहत दिलाने का काम भी करती है। वहीं इसके साइड इफ़ेक्ट की बात कर लेते हैं तो इसको लेने से ड्राइनेस इन माउथ, मुंह का सूखापन का एहसास हो सकता है और स्वेटिंग यानी पसीना भी आ सकता है। इंसोमनिया यानी सो ना नींद आने की बीमारी हो सकती है या जो है नींद नहीं आ सकती, आप ये कह सकते हैं। और नोजिया एंड वोमिटिंग यानी मितली और उल्टी आ सकती है, डिजीनेस हो सकता है, डाइपेप्सिया यानी अपच हो सकता है, तो ये कंडीशन हो सकता है। लीवर डिजीज हो सकती है यानी लीवर की कोई डिजीज हो सकती है, हेप्टिक एंड जॉन्डिस का कंडीशन हो सकता है, ये इसके साइड इफ़ेक्ट हैं। हेपेटाइटिस यानी जो है और जॉन्डिस का कंडीशन इसको ज़्यादा दिन तक इस्तेमाल करने पर हो सकता है। वहीं precaution की बात कर लें तो इस दवा से जो बहुत एलर्जिक हो वो ना लें। हार्ट की डिजीज़ है तो उनके लिए ये not recommended है। अल्कोहल जो लेते हो, प्रेगनेंसी हो या लैक्टेशन महिला हो या जो है लीवर या किडनी की डिजीज़ हो तो डॉक्टर से जो है अपना बता दें, अपनी पूरी हिस्ट्री उनको बताना ही चाहिए ताकि वो आपको तब दवा का प्रिस्क्रिप्शन दें। interaction की बात कर लेते हैं तो जो डायबिटिक हैं, जैसे डायबिटिक जो पेशेंट हैं जिनकी मेटफार्मिन या जो है डायबिटिक पेशेंट की जो भी दवा मेटफार्मिन चल रही है तो ये इंटरेक्ट कर सकती है उसके साथ। या ब्लड क्लॉट की जिस, जिसको मेडिसिन वारफेरिन चल रही है वो भी उसके साथ भी, वारफेरिन के साथ भी ये जो है इंटरेक्ट कर सकती है। कैंसर की ड्रग जो है मेथोट्रेक्सेट के साथ ये जो है कर सकती है। या कोई भी मेडिकल अगर हिस्ट्री है या कोई दवा आप ले रहे हैं तो डॉक्टर से बता दें, डॉक्टर से पूरा कंसल्ट कर लें कि मैं ये ये दवा लेता हूँ, ये ये मेरा कंडीशन है, क्योंकि तभी वो आपको प्रिस्क्राइब करेंगे कि हाँ इनको देना उचित है या नहीं। वहीं अब डोजेज की बात कर लेते हैं तो वन टैबलेट जो है एस ओ एस यानी जब ज़रूरत पड़े, यानी जब ज़्यादा दर्द है तो डॉक्टर प्रिस्क्राइब कर देते हैं, या फिर बी डी यानी दोनों टाइम देते हैं कि सुबह और शाम, या फिर एडवाइस योर फिजिशियन, जैसा कि आपके फिजिशियन एडवाइस करते हैं एज, वेट एंड डिजीज के कंडीशन के अनुसार से, वैसा आप ये जो है ले सकते हैं। ओके thanks. आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।